मैंने इस एनिमे का नाम बहुत ज़्यादा सुना था, काफ़ियों ने मुझे सजेस्ट किया था कि यार ये एनिमे देख, इसके एनिमेशन जो क्वालिटी है, एनिमेशन जो इसके अंदर दिया गया है वो अल्टीमेट लेवल का बहुत ज़बरदस्त है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Kengan Ashura Anime Series के बारे में जो नेटफ्लिक्स पर आप लोगों को मिल जाएगी। अभी फिलहाल मैंने इसका फर्स्ट सीजन ही देखा है जिसके अंदर बारह एपिसोड है और इसके सेकंड सीजन में भी बारह एपिसोड है, बट मैंने बस इतना ही देखा है, उसके अंदर बारह एपिसोड है, मैंने बिल्कुल देखना स्टार्ट नहीं किया। तो अभी फर्स्ट सीजन देखा है तो उसी के बारे में बात करेंगे। अभी एनिमे सीरीज अच्छी है या बुरी इसके बारे में तो हम बाद में बात करेंगे, पहले तो इसकी कहानी के बारे में बात कर लेते हैं। देखो पूरे संसार में, खासकर जापान में इसमें दिखाया गया, जो जापान में जो बताया गया इसके अंदर कि पूरे संसार में एक फाइटिंग ग्रुप चलता है, जो भी अगर किसी के आपस में मतभेद है तो वो अपने अपने फाइटर्स लेके चले जाएं। जैसे कि अगर मेरा किसी के साथ मतभेद है तो मैं अपना एक फाइटर रखूंगा अपने पास और उस फाइटर को जिसके साथ भी मेरा मतभेद है मैं उसके साथ, उसके फाइटर के साथ अपने फाइटर को लड़वाऊंगा और अपने मतभेद को वहां पर सोल्व करूंगा। जो जीत गया उसकी शर्तें मानी जाएंगी, या फिर जिसका भी जो कॉन्ट्रैक्ट आता है जो कंस्ट्रक्शन से या फिर जो भी जो डील है उनको अगर करनी है तो सिंपल सा मेथड है कि भी अपने अपने फाइटर्स को लेकर आओ और उस फाइटर्स को लड़ाओ दूसरे के साथ, और अगर तुम जीत गए तो तुम्हारे पास वो कॉन्ट्रैक्ट या तुम्हारे पास वो डील चली जाएगी। तो ये सिंपल सा मेथड इसके अंदर दिखाया गया है। तो ये कॉन्सेप्ट पूरी दुनिया के अंदर चल रहा है। तो इसके फर्स्ट सीजन के अंदर थोड़ी बहुत इसके अंदर फाइट दिखाई गई है और सच में यार जो इसके अंदर जो भी फाइट दिखाई गई, इतना मैं नहीं कह पाऊंगा कि वो बहुत अल्टीमेट लेवल की जो फाइट इसके अंदर दिखा दी, बजाय कि इसके अंदर एक एक मेन कैरेक्टर इसके अंदर दिखाया गया है जिसका नाम है तोकिता ओहमा, जिसकी खुद की एक स्टोरी दिखाई गई है कि भाई वो क्यों फाइटर बनना चाहता है, वो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट फाइटर बनना चाहता है। और उसकी स्टोरी के साथ साथ फिर यहां पर दिखाया गया है कि एक नया टूर्नामेंट स्टार्ट हो रहा है, लाइफ और डेथ ऐसा करके टूर्नामेंट स्टार्ट हो रहा है। अगर कोई जो भी व्यक्ति उसका फाइटर, जो मैं अगर सपोज मेरा फाइटर अगर वो टूर्नामेंट जीत जाता है तो इस पूरी दुनिया में जो भी ये फाइट ऑर्गेनाइज करा, कराने वाली जो कंपनी है उसका chairman बना दिया जाएगा। जो भी ये टूर्नामेंट जीतेगा उसके उसके फाइटर को, जो भी फाइटर होगा उसके बॉस को एक तरीके से उसको उस उसका chairman बना दिया जाएगा। और सबसे इंटरेस्टिंग बात मुझे इस एनिमे सीरीज की ये लगी कि इसके अंदर यार इंफॉर्मेशन जो दी गई है वो भर भर के दी गई है। मतलब कि अगर फाइटर आपस में दो फाइटर लड़ाई करने आ रहे हैं तो उस फाइटर की बैक स्टोरी क्या है, वो कौन सी टेक्निक यूज कर रहा है लड़ाई करने में, सारी चीजें इसके अंदर मतलब बिल्कुल डिटेल से बताई गई है, जो काफी अच्छी लगी मुझे। और इसके अंदर जो एनिमेशन है वो तो यार कभी कभी थ्री डी को थ्री डी का लगता है कि यार हाँ थ्री डी इसके अंदर यूज की गई, कभी टू डी का हमें थोड़ा बहुत इसमें एक्सपीरियंस हो जाता है। तो कह सकते हो कि यार ये दोनों मिक्स है, टू पॉइंट फाइव डी एक समझ सकते हो कि हाँ इसमें इस डायमेंशन का यूज किया गया है। तो लाइफ और डेथ ये टूर्नामेंट जब ये सीरीज के फर्स्ट सीजन जब एंड हो रहा होता है तो उसके लास्ट के कुछ एपिसोड में शुरू हो गया होता है, कुछ एक फाइट इसके अंदर दिखाई गई है। और मैं यार जितनी ये फाइट इसमें दिखाई गई है मैं ये नहीं कह सकता कि वो बहुत ज्यादा अल्टीमेट लेवल की थी, हमारी आंखें खुली की खुली रह गई।
ऐसा इसमें नहीं हो पाता है, क्योंकि इसके फर्स्ट सीजन का मेन फोकस इसके करेक्टर डेवलपमेंट रहा है, ताकि हम इनके करेक्टर के साथ अच्छे से जुड़ पाएं। तो इसमें यह दिखाया गया है। और इसमें एक करेक्टर अगर ना दिखाते, कसम से अगर उस करेक्टर को ये ना दिखाते तो मैं इस सीरीज को टेन आउट ऑफ टेन दे देता। उस करेक्टर का नाम है ये पचपन छप्पन साल का जो करेक्टर इसके अंदर दिखाया गया है, याशमिता ऐसे कुछ करके उसका नाम है, जो तोकिता का मैनेजर है या एक तरीके से उसका बॉस है, वो उसके बिहाफ पे फाइट करता है वहां पर। तो जो याशमिता का जो इसमें करेक्टर दिखाया गया है वो इतना ज्यादा इरिटेटिंग है, किसी भी सिचुएशन को लेकर वो इतना ओवर रिएक्ट करता है, चीखता है, चिल्लाता है, इतना मतलब यार अगर वो जब भी स्क्रीन पे आता ना, एक बार मन करता है यार कोई व्यक्ति इसको पहले इसी को मार दो यार, तो ताकि यार एक रिलीफ से एक शांति सी महसूस हो और इसको आराम से देख पाऊं इस सीरीज को। इस एनिमे सीरीज के अंदर इमोशनल एंगल ज्यादा नहीं है, थोड़ी बहुत कॉमेडी बस ना मात्र की, मतलब एक दो सीन इसके अंदर कॉमेडी के आपको देखने को मिल सकते हैं, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है इतना। और जितने भी एनिमे मैंने अपनी लाइफ में देखे हैं, अगर उसका कंपेयर मैं इस एनिमे से करूं तो मैं ये कहूंगा कि यार ये एनिमे उन लोगों को पसंद आ सकता है जो नए नए एनिमे फैन बने हैं और जिनको कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग देखना है या जिन्होंने अभी तक कुछ देखा ही नहीं, तो वो इस एनिमे सीरीज से स्टार्ट कर सकते हैं। और एक और बात मैं ये कहना चाहूंगा कि नेटफ्लिक्स को सच में यार बहुत ज्यादा जरूरत है अपने एनिमे के ऊपर वो काम करे, उसको अच्छे से इंप्रूव करे। ऐसा ही मैंने इसमें जो लास्ट टाइम इसके ऊपर जो नेटफ्लिक्स के ऊपर एक एनिमे देखा था जापान शिंक के ऊपर, ऐसे जापान शिंक्स, जिसमें शायद दस एपिसोड थे, सच में यार वो इतना ज्यादा बोरिंग था। और अब ये वाला जो एनिमे मैंने देखा कंगन असुरा, मैं क्या कहूंगा हाँ उस जापान सिंह से तो काफी ज्यादा अच्छा है, बट फिर भी नेटफ्लिक्स को बहुत ज्यादा जरूरत है कि अपने एनिमे के ऊपर अच्छे से काम करे, अच्छे से इंप्रूव करे। और इस एनिमे सीरीज के अंदर एक हॉरर का एक जोनर डाला गया है। अगर सच में यार तुमने अटैक ऑन टाइटन्स देख रखे हैं ना तो तुम्हें पता चलेगा हॉरर का मतलब क्या होता है। वहां पर एक्चुअल में हॉरर दिखाया गया है, इसमें इतना नहीं है कि यार अगर किसी का मुंह खुला रह गया या फिर कुछ ऐसे डार्क सा फेस कर गया तो वो हॉरर हो जाता है, ऐसा नहीं होता है। जितने भी एनिमे मैंने देखे हैं नेटफ्लिक्स के अलावा अगर बात करूं, ये मतलब केंगन अशुरा और जापान सिंग्स को, इन दोनों को अगर साइड में हटाकर बाकी के एनिमे की अगर बात करूं तो उन एनिमे को जो मैंने देखा तो यार उनसे एक तरीके से मैं जुड़ पाया, उनकी कहानी जो उन्होंने बताई तो उसको अच्छे से समझ पाया, उनके साथ उनको अच्छे से उनके करेक्टर के साथ जो उन्होंने डेवलप किया वो अच्छे से समझ पाया मैं। लेकिन अगर मैं बात करूं नेटफ्लिक्स वाले एनिमे की, यार इसके अंदर कहीं ना कहीं जब आप देखोगे तो इसमें पता चलेगा सिर्फ और सिर्फ एक पैसे कमाने के पर्पस पे इन्होंने दिल से काम नहीं किया। बाकी अगर तुम दूसरे एनिमे देखो तो उसमें पता चलेगा यार ये इन्होंने ना दिल से इसके अंदर अपना काम कर रखा है, तभी आप उससे अच्छे से कनेक्ट हो पाते हो। अब देखो यार किसी का ये फेवरेट हो सकता है, बट यार सच में अगर तुमने अटैक ऑन टाइटन्स या फिर your silent voice, grave of the fireflies, अगर इतने अच्छे अच्छे एनिमे अगर तुमने देख रखे होंगे तो यार सच में इस एनिमे में तुम्हें कमी ही महसूस होगी और तुम्हें कहीं ना कहीं निराशा होगी कि यार एक एनिमे की जो तुम्हारे दिल में इमेज तुमने बना रखी कि यार इसमें कंटेंट भर भर के, तो कहीं ना कहीं तुम लोगों की निराश कर देगी यार। ऐसा ही मेरे साथ हुआ यार, सच में मैंने बहुत उम्मीदें लेके ये एनिमे देखना बैठा था। अब मुझे नहीं पता मैं इसका सेकंड सीजन कैसे देखूंगा, फिर भी यार ट्राई करूंगा इसका सेकंड सीजन देखने की, क्योंकि यार फर्स्ट सीजन में ही मेरा इंटरेस्ट इतना खत्म हो चुका था कि यार मुझे नहीं लगा कि मुझे सेकंड सीजन देखना चाहिए या नहीं। अभी फिलहाल डिसाइड नहीं किया।
देखते हैं आने वाले टाइम में अगर कोशिश कर पाया, अपने दिल को मना पाया कि ठीक है यार देख लेते हैं, क्या पता उसके अंदर और अच्छे से इसके अंदर बता दिया जाए। खैर मेरी तरफ से इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा फाइव आउट ऑफ टेन स्टार। अगर किसी ने नहीं देखी है तो मैं क्या रिकमेंडेड करूं यार। अगर तुम लोग नए हो, अगर एनिमे फैन अभी अभी बने हो, अगर तुमने एनिमे फैन बनना भी है तो प्लीज ये देख सकते हो, तुम्हारा इंटरेस्ट इससे बिल्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर जिन्होंने देख रखी है तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये एनिमे सीरीज कैसी लगी। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
先を照らすネオン。過去の痛み背負う。